जम्मू और कश्मीर आतनकवादियों ने हुरियत नेता भजल हक को रैशी के घर पर हमला किया कानस्टेबल की हत्या काई मीडिया रिपोर्टों के मुताबक रविवार को शरी नगर के सुरा आलाके में उग्रिवादियों ने हुरियत नेता फजल हक कोरेशी के घर पर हमला किया था DNA में एक रिपोर्ट के मुताबिक कुरेशी पीपुल्स राजनेतिक फ्रांट PPF के प्रमुक है जो मीरवाई जुमर फारुक की अगवाहुरियत समेलन का एक अटक है DNA रिपोर्ट के मुताबिक दिसंबर 209 में उग्रिवादियों द्वारा गोली बारी के बाद कुरेशी को लगवागरस्ट कर दिया गया था रोर हिजबु मुझाहे दिन ने 2000 में युद्ध की घोशना के बाद बातचीद में महत्वपूर्ण भूमेकाने भाई थी ग्रेट कश्मीर में एक रिपोर्ट के मुताबिक कांस्टेबल फारुक एहमद जब उन्हें इसके आई इमस सौरा अस्पताल में स्थानांतरित कर दिया गया था तो वह गंभीर हालत में थी जहां उन्होंने अपनी चोटों के कारण मौत की थी रिपोर्ट के मुताबिक आतनकियों ने भी एहमद की सर्विस राइफल से कथित रूप से घेर लिया था इससे पहले रविवार को जम्मू और कश्मीर के बढ़गाम जिले में चरड़े शरीफ मंदर के पास उग्रवादियों के हमले में एक पुलिस कर्मी मारा गया था जम्मू और कश्मीर सशस्त्र पुलिस के कांस्टेबल कल्टर सिंग शुरू मैं घायल हो गए थे जब आतनकियों ने तीर्थ स्थल के बाहर एक सुरक्षा गार्ड पर हमला किया और अपने हथियार से भाग लिया बाद में वहे एक अस्पिताल में अपनी चोटों के लिए मारे गए अधिकारियों ने बताया कि क्षित्र को घेर लिया गया था और हमलावरों को पकड़ने के लिए शिकार पर है